नमस्कार दोस्तों बोल सकाई मैं आपका सौगत है चहरे को चमकाने के लिए तो आप बाहर के बहुत कुछ प्रोडक्स का इस्तिमाल करते हैं आँखों का देहान रखना, आइब्रो से लेकर अपर लिप्स का खयाल रखना लेकिन इन सब का देहान रखने के चक्कर में अक्सर आप कानों का देहान रखना भूल जाते हैं इस वजह से कानों में गंदगी जमा होती रहती है देहान रखें की चहरे के साथ-साथ कानों की सफाई करना भी बेहत जरूरी होता है अगर कानों की सफाई पर आप समय रहते द्यान नहीं देते हैं तो आपको हेल्थ से सम्मंदित परशारियों का सामना करना पड़ सकता है कान का मैल साफ करने के लिए ध्यान रखें कि किसी पिन से या नुकिली चीज से कान साफ ना करें इससे कान के परदे पर बुरा असर पड़ सकता है कान का मैल कम मातरा में कानों के लिए सही रहता है और ये पूरी तरहां समानने हैं लेकिन कान में ज्यादा मैल का होना आपके सुनने की शम्ता को भी कम कर सकता है यहां तक कि ये कान में रुकावट पैदा कर सकता है आपको बता दे कि कान का मैल सिर्फ एक गंदगी ही नहीं होती बलकि ये मैल समानने रूप से कान, नली और कान की नली का में चिकनाई बनाय रखने में मदद करता है कान में ये बैक्टीरिया और फपूंद संबन्दी सकर्मन होने से बचाव करता है दिहान रखे कि कान की सफाई करना जरूरी है क्योंकि इससे आपको परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है इसके लावा कानों में अगर मैल के अनुपस्तिती से सूखा बना सकता है साथ इसकी कमी से नली में खुजली और जलन हो सकती है कान की सफाई करते वक्त घरेलों उसके भी काफी कारगर साबित हो सकते हैं नारियल का तेल सभी के घरों में मौझूद होता है इस तेल में आप लहसुन की कलियां डाल कर गर्म करके कुछ बूंद डाल लें इसके बाद कान की गंदगी सब बाहर आ जाती है सेप का सिरका भी कानों को साफ करने के लिए काफी फायदिमन्द होता है फिलाल इस वीडियो में तना ही अगर आपको ये जानकारी पसंद आये हो तो इसे लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें